तो हम लोग 24 गंटे बिना इसी के रहने वाले हैं, वो अभी 40 डिक्री टेमपरेचर पे, तो कैसे हैं आप लोग, स्वागत है एक नहीं experience वीडियो में, याकीनन इस वीडियो में आप सभी लोगों को काफी कुछ सीखने को मिलने वाले हैं, 24 गंटे बिना इसी के रहने से पहल पार्मी होती है भी तो एसी टेमपरेचर बढ़ रहा है तो इसी के बिना गर्मी तो लगती है अगर लाइंगर घर्मी उति होती है, मचछा काटते हैं, बच्चों को सोने के दिक्कत होती है और निए ईसे के जिन्दी तो यहना ठीरी आसक लापादी थी इसलिए च्छा देखा है। क्ति करमी में कौन से थोड़ा बहुत आती है कि अतना नहीं किकिते है देखने कि आती है. दो तीन मिने गर्मी जाधा पड़ती है हम निकाल देते हैं गुजारे कर लिए किस तरह सी कुजार गड़ेंगे ऐसे थोड़ा द्रखत सामें बैठ जाते हैं पती बंदो जाती है बस ऐसे कुजार गड़े दूर जिम्मधारी है दो में काम करते हैं वो तक करना पड़ेगा क्या जिया कि दिक्षट का इंग गौक मेर देख धो होड़ ना बहूत गर्मी होती है रात दिन और राद सुए नहीं ग्लख एक मेला टिन रात बहुँ परशाने है मरें पूरी रात जागना पड़तौ पराद सोधी भाध गर्लेगी होती है । पूरा शर्ट पंखा बगारा चलता है जिए लाइट कम रात को मच्छर खाते हैं दो ते गंचा ओड़के और क्या करें जो भूर दो गारा श्रट नेंद पूरी और कि इस बच्चे नी सोगे तो एक डिकत वो तैसे घर्मी बहुत है परेशानी बहुत होती है तो पूरा दिन दूप में काम करना है दिन में जब रात के सोते हैं तो परेशानी आप जाद करते हैं वी इतनी होती है कि बहुत जदा, बन करता है कि अगर इहां कभी ख़त हो तो चछत पर लेड़ जाती है लेकिन यह ख़त भी नहीं है ना अब इस वह रहते हैं, कमरे क्लें के अंडले हैं जैंने वोविधिन के तपते हैं आप नहीं हम लगानी सकते हैं अगर ऐने फिलेगे तो खाएंगे क्या है जिए भाड़ी वाली इन नहीं है काम लगता है तो दिन का काम है और चार दिन का खर्चा है मतलब आप कभी ऐसा सोचते हो कि हमारे गर पे AC लगजा ऐसा। सोचते हैं चीव है, सलिए तो काम करते ह्न, एक दिन ऑफी चुट्टी की evento करते हैं अम भी सोचते कि हमारा भी AC हो, हमारा भी घर हो right, लेकर क्या करें, बहुत है लोगा है मितलम आपको मिलब AC मिल जए तो आपको कैसे लगीगा ? इसी मिल गए तो बहुत बढ़िया लेकर बहुत निकत сейчас लेकर बहुत होगा ? इस उरनी समेसे मुवका देगा तो भीया सेईएख्या कैसे लगीगा ? बहुत अच्छछा लगए लाफ फर तो ? अगर आपको का बिल कहां से देंगे हम कि वैसे बल्लब कि इतना आरा है पंखय का तो बिल्ली के जब हमारे को इसी मल जगा जागा जागा पाला हमें फ्रीम कहां से परेंगे प्रीम का चाहिए है तो जैसे माल करना दिख़ा हुआ है गिल्द तभी लाइट बंद जाएप लाइट पांता हो जड़ फिर हम इस फिर पूरा रात हैं मालप जो लोग एसी में राती हैं उनको क्या सला देना चाहूगा इस इमे जो बाहिते हैं जब लाइट बंदो जाती है, उनका एसी भी बंदो जाता है, कितन देर चलेगा, उस देर नी चलेगा, घर भी हमारे से ज्यादा उनकी आफ्तक्रावी है, वो हम ते परशीना नकालेंगे ना, हमको बंबारी कोई नहीं रगे, जो एसी होता है, इसे भी बंबारी लगे जाता अगर आपका यह सपना पूरा है तो अपो कैसा लगेगा? अब जिसका पूरा होता है उसी को पता होगा कैसा लगता है, अपने इमन से खुद अपने अच्छी पील आती है, जो लगता है कि आयार कुछ कर की दिखाया है मैंने अब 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 तक एसी वगार में गये हो मैंने खाया है, मैंने अब आपको कोई क्यों आपस में गए किसी ने बूलाया तो दो अब कि आपको इस टेम पेशले जाते है तो अपने अब चैसा लगता है उस टेम पेसी लिए यार महार बाब कोई क्यों आदरगार लिंग होना इस आद्य और अभर इतायों चिप्छ इसके बाद मैं समझ चुका था कि लाइफ विदाओट एसी कैसी होती है मैं काफी हद तक एहसास कर रहा था और काफी हद तक मैं समझ चुका था लाइफ विदाओट एसी कैसी होती है तुम लोगों को इनकी बात सुनके कैसा लगा तुम लोगों के क्या भी चार है लेट मी नो इन कॉमेंट सेक्शन और फिर फ अगर तुम लोगों को पता होगा अगर नहीं पता है तो यह जो दो वीडियो है इस वीडियो के बाद जाकर देख लेना लिंक डिस्क्रिप्शन में तुम लोगों को मिल जाएगी अब सुबा पांच बजे से लेकि दस बजे तक कोई ज्यादा दिक्कत तो नहीं आने वाली क्योंकि उस टैम पर 30 to 35 डिगरी टैमपरेचर होता है और उस टैम पर कोई भी बिना इसी के अराम से अपने जिन्दगी को नहीं जिन्दगी मेरा कहने का मतलब है आपने उस टैम को नहीं पर मैं घलत था टैमपरेचर इतना ज्यादा हाई था मेरा कुछ टाइम बाद ही यह तो इतना परसीन नागे सरफ बहर जाते इतनी जादा गर्मी है और इस तैम भी तनी गर्मी हो ती कि मैं सोच रहा था कि मैं पंखा लगा लो मैंने तुम लोगों को बताया नहीं तो मैं 5-10 बजे तक विदाओड फैन रहा था मैंने सोचा कि 5-10 बजे तक इतनी गर्मी नहीं होगी तो हम लोग बिना पंखे के भी रह लेंगे पर ऐसा नहीं था काफी ज़्यादा गर्मी हो रही थी और मेरा पूरा मन कर रहा था मैं पंखा लगा लूँ पर फिर मैंने सोचा कि ठान लिए एक बार तो 10 बजे तक पंखा नहीं लगाएंगे पर उसके बाद जैसे ही 10 बज़ते हैं मैं बाग के जाता हूँ वहां से और पंखा लगाता हूँ और अब आता है 10-12 गडाई टेमपरेचर 35-40 डिगरी हो चुका था और काफी ज़्यादा गर्मी बढ़ चुकी किया सब्सक्राइब किया क्या काफी किया मतलब काफी मुश्किल से वह टाइम हमने पूमिब टाया पसीन आ रहा था बार बार शर्ट भी थोड़ी बहूत, फस्मुश्मी दी गालाग वार वक्त प वह तो स वक्त में मैं काफी चिज़ें सोच रहा था था उह लोगों के सो पर शाथ में बांबिंग भी हो रही है हर जगा पर आग लगी हुई है तो उनका काफी खराब हालत होगी तो प्लीस हम लोगों के हाथ में प्रेक करना तो प्लीस आप प्रेक कीजिए उनके लिए और फिर वो टाइम के बाद 12 मज़े तुम लोगों को बता दू टैंपरेचर 40 प्लस हो चुगा था और उस ताइम पर सर्वाइब करना पंखे के आगे भी बहुत मुश्किल था मतलब वोई टाइम निकालना सर्वाइब क्या उस ताइम पर तो मैं तुम लोगों को क्या बता हूँ उस ताइम पर मेरी ऐसी हालत थी मतलब मेरी शर्ट बार-बार गेली हो फिलाल नहां दो के कपड़े पड़े पहन के अभी मैं बहार साया लब गर्मी थी निमाज पढ़ने काथ बहार और इसी भी लग चुकी है सब के अर फिलाल मुझे दो भी नाइसी कि रहना है मैं चाने वाला था यहाद आया भाई तो चालेज कर रहा हूं और इसी रहा लिए अलší हुआ है फिलाल हो पनका लगा देते है घर्मी कियूंकि कवह चल्मी है अब पनका लगा देते हूं इस रूम में बैट यह great और झाने के बाद मैं काफ सल्गा अभा ज тебе कर रहा था और उसके बाद आता है हमारा खानए खाने का टाइम और वह फैमिली टाइम भी होते तो मैं तो था मतलब यहां पर बिन A.C. के बाकि सब लोग A.C. में आराम कर रहे थे तो फिर क्या होते हैं मैं जाता हूँ वहां पर चाखे A.C. मंद कर देता हूँ और कुछ टाइम के लिए बाहर आ जाता हूँ दिमाग खराब हो जाता है, घर्मी की वज़े से मारी हालत एकदम खराब होती है, तुम लोगों ने भी यही सोचा था, कि मैं यह बोलूँगा, प्रैसा बिल्कुल नहीं था, गर्मी तो थी, और मैं उसको बरदाश करने लग गया था, और अब मुझे गर्मी बरदाश कर पा मैं भी सोचा नहीं था कि ऐसा होगा, पर ऐसा हुआ मेरे साथ, और मैं तुम लोगों को अब तक का एक्सपीरियंस बताऊं, तो नाफिस साब की बिना लाइन की यह वीडियो अदूरी है, तो नाफिस साब कहते हैं कि गर्मी भी उनके लिए जिनके पास एसी है, हमारा दिन लावाओ, काफी दिकत होती है, इतने गरम पानी में, रात होते ही मैं सोचने लिए तो कि अब मैं क्या करूंगा, क्योंकि रात को तुम लोगों को बताऊगा, कोई भी ऐसा बंदा नहोंगा, जो बेना एसी की सोते है, रात को सभी एसी में सोते हैं, तो अंदर क्योंकि मैं सोच रहाती है, कामरों के अंदर, रूम के अंदर, तो मैं सोच रहा था बहुत को क्या करूंगा, और मेरे पास दो यह реकाच्शन थे, यह मैं बहार सोजाओ। यह फिर मैं अपने रूम के अंदर पंखा लिए कर पवाली थे, तो मैं बहार चलें के सोने के लिए, पर कभी ये धिक्कत खतम नहींगी थी मतलब ज्य दिन भर हमने इतनी दिक्कत नहीं थी वो पूरी रात को दिक्कत होने वाली थी हम लोग लेटते ने और हम लोग सो जाते थे हैं और रात को फिर कुछ टाइम बात बारश ल Kenn учात और तुफान आजाते हैं हम लोगों को जल्दी से अंदर जाना पड़ते हैं और तुम लोगों को पता होगा कि लाइट बंद हो जाती है बारिश के एक बून से भी और अंदर लाइट बंद हो चुकी थी और उसके बाद हम लोग अंदर चाके सो जाते हैं पर हमें नीद नही क्योंकि काफी ज़्यादा घर्मी थी और हमारी शाट पूरी पसीने से गिली हो चुकी थी और काफी ज़्यादा दिक्कते हो रही थी हम लोगों को मतलब घर्मी में काफी ज़्यादा इरिटेट हो चुका था मैं इतनी ज़्यादा घर्मी में इतनी ज़्यादा दिक्कत मुझ थी जितनी जादा दिक्कन मुझे रात को ही और उस टेम में मुझे मतलब दिल लोगों से हमने बात की थी उन लोगों की बात याद आ रही थी कि मतलब दिन तो निकल जाता है उनका पर रात को काफी जादा दिक्कत होती है और ऐसा बिलकुल सचता रात को तो काफी ज़्यादा दिक्कत होती है और फिर हमारा यह 24 गंटे का विदाउट एसी चैलेंज का थम हो जाता है पर अभी रुको मैं अपना एक्सपीरियंस तो बता दू तुम लोगों को इस एक्सपीरियंस में काफी ज़्यादा चीजें हमें सीखने को मिली हम लोगों को पता चला कि जो जिन्दगी होती है बेन ऐसी कि यह कैसी होती है उसको तो मैं एक लाइन में डिफाइन कर चुका हूँ अब दिक्कते होती है मतलब दिक्कते तो काफी होती है पर नाफिस कि दिक्कते भी उनके लिए जिनके पास एसी है मतलब मैं उन सब लोगों से बात करने के बाद मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस के बाद यही बोलना चाहूंगा कि दिक्कते उनको होती है जिनके पास एसी होती है मतलब उन लोगों को भी होती है जिन लोगों के पास एस सर्च में मतलब यह बात सेर्च है मतलब हमें लगता है नम जब लगता ठा से पहले इस एकस्पिरिंच के पहले मुझे भी लगता था कियाNow that इस correlate बेना एसी के नहीं रह सकते हैं पर जिनके पास एसी नहीं है वो उसी टाइब से सर्वाइब कर लेते हैं मतलब उनको को वीडियो अच्छी लोग यह तो लाइक शेयर शायब जरूर कीचेगा मैं हर हफ़ते एक नए एक्सपीरियों के साथ आते रहता हूं एक नए वीडियों कर दो जिन अभी साथ आता रहते हूं लोगों की जिंदगी के बारे में जानता रहता हो तो तुम लोगों को सिखाते रहता हूं अगर तुम लोगों ने पाकि कि कुछ वीडियो नहीं देखिये तो जरूर जाके लिए क्योंकि अभी जून चुलाई की चुटी है तुम लोग फ्री हो जरूर हमारी सबी की सबी वीडियो चेक आउट कीजिए तुम लोगों को बता देता हूं हम लेकर 30 रेट रमज़ान किया हम लोगों ने शॉप की पर की लाइफ के बारे में जानने हम लोगोंने मादर की पूर जीएगा वहां पर भी हम मस्ते मस्त कॉंटेंट कॉंटेंट बनाते रहते हैं और अपने एक्सपीरियंस शेयर करते रहते हैं